तो आप सबने भुट्टे तो बहुत खाए होंगे तो चलिए आज हम भुट्टे के पकौड़े बनाते हैं। तो यहाँ हम भुट्टा लेंगे और ये जो कद्दूकस करने वाला होता है, इसका जो ब्लेड होता है, इससे हम इस तरीके से करते हुए कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ हमने चार भुट्टे को देखिए इस तरीके से कट कर लिया है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। नमक, जीरा, काली मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, चौक किया हुआ एक प्याज और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। थोड़ी सी चाट मसाला डाल के सारी चीज़ों को हम मिला लेते हैं। तो अब इसमें थोड़ी थोड़ी बेसन डाल के मिलाते जाएँगे। एक साथ बेसन नहीं डालना है, नहीं तो पकौड़े अच्छे नहीं बनेंगे, ज़्यादा बेसन हो जाएँगे तो। अब हमें ना एकदम थोड़ा सा पानी डालना है और पानी डाल के अच्छे से खूब मिला लेना है। अब इसे इस तरीके से छोटे छोटे गरम तेल में डालते जाना है और सब तरफ़ अच्छे से पका लेना है।
दूसरे तरफ हमें इस तरीके से सारे पकौड़े पलट लेंगे।
तो ये हमारे पकौड़े तैयार हो गए, इसे हम सर्व करते हैं। ये पकौड़ा ज़रूर बनाइएगा, ये पकौड़ा बहुत टेस्टी लगता है और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर सब।